तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या बोल रहा है, Amar walk P to Q. Amar P to Q कैसे जाता है, पैदल जाता है और लौट के आता है साइकिल से Q to P. देखिए यहाँ पे P point है, यहाँ पे कहीं Q point है, ये P रहा ये Q रहा। P से Q जाता है वो पैदल चल के, तो अपन मान लेते हैं W speed से जा रहा है, और return आता है साइकिल से तो मान लेते हैं अपन S speed से आ रहा है। ठीक है, ये किस चीज़ की स्पीड हो गई, ये वॉकिंग की हो गई और ये हो गई साइकिल की। ठीक है, किसकी, साइकिल की। कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अपन से बोल रखा है कि उनतीस मिनट उसको पहले केस में लगे और दूसरे केस में क्या होता है कि वो जाता भी पैदल है और आता भी पैदल है, दोनों टाइप क्या करता है, पैदल ही जाएगा पैदल ही लौट के आएगा। उसको उनचास मिनट लगते हैं। पहले केस में उसको उनतीस मिनट लगते हैं, दूसरे केस में उसको उनचास मिनट लगते हैं। अपन को क्या बताना है, साइकिल से अगर दोनों केस में चलेगा तो उसको कितने मिनट लगेंगे। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपन को पता है एक फॉर्मूला क्या, टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ये फॉर्मूला अपन को पता है। ठीक है, पहले केस में टाइम कितना लग रहा है तो आप बोलो सर उनतीस मिनट। आधा डिस्टेंस वो क्या ट्रेवल कर रहा है, यहाँ से यहाँ तक के बीच में अपन मान लेते हैं डी डिस्टेंस, तो वो पैदल ट्रेवल कर रहा है, डी डिस्टेंस उसने पैदल ट्रेवल किया मतलब डब्ल्यू स्पीड से ट्रेवल किया। ठीक है, बचा हुआ आधा डिस्टेंस मतलब लौट के आया, वही डी डिस्टेंस किस स्पीड से ट्रेवल किया, एस स्पीड से ट्रेवल किया। ठीक है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे केस में क्या हो रहा है, दूसरे केस में उसको उनचास मिनट का टाइम लगा। ठीक है, ट्रेवल उसने क्या किया, तो आप बोलो सर डी डिस्टेंस ट्रेवल किया जाने में किस स्पीड से, डब्ल्यू स्पीड से पैदल आया, और डी डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया आने में, वो भी डब्ल्यू स्पीड से। तो अगर इसको जोड़ के लिखें तो अपन क्या आ जाएगा, टू डी वाई डब्ल्यू। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अपन को निकालना क्या है, आप बोलो सर साइकिल से उसको कितना समय लगा, साइकिल की स्पीड क्या है, आप बोलो सर साइकिल की स्पीड है एस, और डिस्टेंस कितना है, जाने का डी डिस्टेंस आने का डी डिस्टेंस, जाने का डी डिस्टेंस और आने का डी डिस्टेंस कितना हो जाएगा, टू डी डिस्टेंस। ये चीज़ की अपन को वैल्यू निकालनी है, ये अपन को निकालना है। तो ये कैसे निकालेंगे, आप बोलो सर यहाँ पे टू डी वाई डब्ल्यू है, अगर यहाँ पे टू डी वाई डब्ल्यू करके घटा दिया जाए तो ये बच जाएगा डी वाई एस। तो अपन क्या करते हैं, इसमें कर देते हैं टू से मल्टीप्लाई, टू से मल्टीप्लाई जैसे ही करेंगे क्या हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, और ये उनतीस दूनी क्या हो जाएगा, फिफ्टी एट। ठीक है, अब इनको सब्ट्रैक्ट कर लो, ये सब्ट्रैक्ट कर लो, तो इससे ये कट जाएगा, ये माइनस करेंगे नौ बचेगा, और ये आ जाएगा क्या, टू डी वाई एस, और इसी की वैल्यू अपन को निकालनी थी, तो क्या आंसर हो जाएगा अपना, नौ मिनट आंसर हो जाएगा। ठीक है।